हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज हम बनाएँगे मटर, ये बहुत ही अच्छी बनेगी। होली पे तो ऐसी चीज़ें बनाते ही हैं, ये तो अगर पूरा साल भी घर में रखें तो भी बहुत अच्छी हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बहुत ही टेस्टी और खस्ता मटर। हमने आधा किलो मैदा ले लिया, उसमें थोड़ा सा नमक डाला और अजवाइन डाली। अजवाइन हमारी डाइजेशन के लिए अच्छी होती है तो इसलिए वो ज़रूर डालें। और इसमें घी डालेंगे मोयन के लिए। आगे नाप भी बताऊँगी मैं कैसे कैसे डालना चाहिए जिससे बहुत अच्छी खस्ता बनेगी पकौड़ी, ये मटर और ये कच, वो बनाते हैं जो कचौरी वगैरह, जो भी ये गुजिया, सारी चीज़ों का नाप बताऊँगी मैं आपको। तो देखते रहिए वीडियो को वीडियो को पूरी देखना, पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन ज़रूर दबाना ताकि आप तक हमारी वीडियो पहुँचती नहीं। ये हमने मोन डाल लिया था और मोन को अच्छे से आटे में मिलाएँगे, मिक्स करेंगे मसल मसल के। देखिए मुट्ठी बन जानी चाहिए आपके आटे की, तभी आटे में से अच्छी मटर और जो भी चीज़ आप बनाना चाहते हो, गुजिया वगैरह, वो अच्छी बनेगी। तो देखिए मसल के फिर उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी करके हम इसमें डालेंगे। ज़्यादा पानी एक साथ नहीं डालेंगे, अगर ज़्यादा पानी एक साथ डाल देंगे तो ये आटा लूज हो जाएगा और इससे मटर अच्छी नहीं बनेगी। हल्के हाथ से थोड़ा थोड़ा पानी छिड़कते जाएँ और इसको मसल मसल के इकट्ठा करते जाएँ। और इसको ऐसे नहीं लगाना जैसे रोटियों का आटा लगाते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है इसमें। एक कम मेहनत में बहुत ही टेस्टी मटर बन के तैयार होंगी। देखिए आटा हमारा बस लगने ही वाला है। हम चाहते तो इसको एक बार पूरा पानी डाल के इसको लगा देते, लेकिन नहीं, उससे वो टेस्ट नहीं आएगा और इतनी खस्ता नहीं बनेगी। ये बिल्कुल ऐसी बनेगी जैसे मुंह में घुल जाए। बिना जाड़ दांत वाले जो बुज़ुर्ग होते हैं, बच्चे होते हैं, वो भी इनको बहुत चाव से खाएंगे। इतनी अच्छी एकदम खस्ता मटर बनेगी। देखिए आटा हमारा तैयार हो गया। इसको बहुत मसल मसल के तैयार नहीं करना है और ना ज़्यादा बहुत ज़्यादा टाइट करना और ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट करना है, मीडियम करना है आटे को। और इसको अब हम करके देखो कितना अच्छा बना है। दस मिनट के लिए इसको हम रख देंगे। दस मिनट बाद हमने आटे को थोड़ा मसल लिया और इसमें से हमने एक बड़ी रोटी बेल ली है। उनको काट लेंगे मटर के शेप में। आप थोड़ी चौड़ी पतली जैसी चाहो वैसी काट सकते हो, सीधी काट सकते हो, टेढ़ी काट सकते हो, आप अपने हिसाब से शेप दे सकते हो इनको। बस इनका मेन टेक्सचर जो है वो बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाला खस्ता रहेगा एकदम।
इनको डालते रहेंगे तेल में जब तक हमारा तेल भी गर्म हो गया था और पका लेंगे। धीमी आंच पे पकाएँगे इनको, मीडियम आंच पे। तेज़ आंच पे बिल्कुल नहीं डालेंगे क्योंकि तेज़ आंच पे डालते ही ये पक जाएँगी, एकदम से बाहर से काली हो जाएँगी और अंदर से कच्ची रहेंगी। और रोटी को मोटा ना बेले, पतला ही बेलें, तभी बहुत अच्छी बनेगी। ज़्यादा मोटी बनाने से मोटी मोटी हो जाएँगी और अच्छी नहीं लगेंगी। तो इसलिए पतली बनाई, ये फूल के मोटी मोटी हो जाएँगी वैसे भी। तो ये देखिए दोस्तों, इसमें ज़्यादा डालें कढ़ाई में, ये कम डाली थी हमने, ऐसे डाल के देखी थी एक बार। अगली बार हम बहुत ज़्यादा डालेंगे, इसमें भर के इसको अच्छे से डाल देंगे। तभी अलट पलट होती हैं, अगर थोड़ी थोड़ी डालेंगे तो इनको पलटने में दिक्कत आती है, ज़्यादा सारी भर के। जब भी आपने देखा होगा समोसे वगैरह कुछ भी बनाओ तो ज़्यादा सारी भर के डाल देते, वो धीमे धीमे पकती रहती और अच्छी बनती है। देखिए हमने कुछ बचे हुए आटे से गुलाब के फूल भी बनाए तो भाई दोस्तों बनाते रहिए।